धन्राशी वालों को भागे के भुरों से नहीं चलना है आपको अपनी ओर से मेहनत करनी है क्योंकि अगर आप बात चीत करेंगे विचार मिश्च करेंगे तो वो रास्ता भी जुरूर निकलाएगा जो आप चाह रहे हैं क्या करना चेह समय में धनकी स्थिती ठीक ठाक बनी हुई है और एक आशीर वाद है आपके साथ जुड़ा हुआ लेकिन जो आप व्यर्थ में उधार लेने की एक आदत सी बन जाती है कभी-कभी उसकी सलाह नहीं दूगा क्या ना करें इस समय में अपने विचारों में किसी भी तरह की negativity लाना इस समय परिशानियों को नियोता देना जैसे हो जाएगा जिन्दगी को एक नए तरीके से एक नए परस्पेक्टिव के रूप में देखने की कोशिश कीजिए और अपनी जिम्मेदारियों को निभाईए